नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के अपने इस यूटूब चैनल जीवन जीने की कलामें कैसे हैं आप सभी आज तिंक स्वस्थ होंगे अगर कोई सेहत संबंधी सवाल हैं आपके मन में या फिर कोई समस्या है तो लिख भेज़ें कमेंट्स के माध्यम से हमाने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो जरूर बनाएंगे आईए आज के इस वीडियो का स्टार्ट करते हैं और जानते हैं हम सभी चक्रफूल के सेवन से क्या-क्या स्वास्थे को लाव होते हैं जिहां चक्रफूल के बारे में आज के इस वीडियो में पू को बढ़ाता है बलकि स्वास्थ के लिए बहुत अच्छा है मुल रूप से चीन में पैदा हुए इस मसाले का स्वाद मुलेठी जैसा होता है इसे अक्सर भोजन में और समान्य स्वाद जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है इसमें एक अलग तरह की सुगंध होती है यह शरीर में फ्री रेडिकल्स को निहंतरित करने में मदद करता है और उम्र बहने के लक्षणों को रोकता है इसके साथ साथ यह सर्दी खांसी को ठीक करता है पाचन तंत्र में सुधार करता है पेट संबंधी समस्याओं को रोकता है और योन स्वास्थ को बहतर करता है कै से आईए जानते हैं सबसे पहले अब की सर्दी खांसी को कैसे ठीक करता है चक्रफुल में थाइमों और एथोल होते हैं जो तुरंत सर्दी और खांसी के समस्या में रहत देता है यह शरीर को गर्म रखने में मदद करता है इसलिए लाफदायक है इसके अलावा इससे पाचन पाचन में सुधार करने के लिए चक्रफुल का सेवन करना चाहिए यह आपको गैस, सूजन, अपच, पेटदर्द, कब्ज इन सभी समस्याओं से दूर रहने में मदद करता है इसके अलावा योन स्वास्ते को बहतर करने के लिए भी चक्रफुल का इस्तेमाल करना लापका चक्रफुल का सेवन सेक्स ड्राइव को बढ़ाने में मदद करता है यह आपको योन रूप से स्वस्त रखता है इसलिए आपको चक्रफुल का सेवन करना चाहिए एक गलास पानी में चक्रफुल का पावडर मिला करके आप सेवन कर सकते हैं चक्रफुल का सेवन करने से यानि कि per day इसकी मात्रा होगी 5-10 ग्राम पूरे भोजन में पूरे दिन के भोजन में इतना ही आपके लिए एनफ होगा तो ऐसी ही नॉलिजफुल वीडियो आप सभी चाहते हैं कि आपको और मिलें तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोट स्विकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले वीडियो के अंत तक आप सभी हमसे जुड़े हुए हैं इस बात की बहुत खुशी है हमें लाइक कीजिए वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया शेर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी जरूरत है और कमेंट कीजिए अग अगर आपके मन में कोई भी स्वास्ते संबंधी सवाल हैं तो हमाने वाले दिनों में उन टोपिक्स पर आपके लिए वीडियो जरूर बनाएंगे मिलते हैं आप सभी से नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों